Hi students, welcome to my new video of Vishakha classes. और आज का ये जो वीडियो है वो है MCOM PART 2 MANAGEMENT GROUP और सब्जेक्ट है ENTREPRENEURSHIP MANAGEMENT, जिसके आइडल्स के Mumbai University की तरफ से सैंपल MCQs के आज मैं बताने वाली हूँ आपको आंसर्स। तो आप अपने पीडीएफ ओपन कर सकते हो। अगर आपके पास बुक हो तो उसमें आप ये क्वेश्चन और विद डायरेक्टली आप आंसर्स नोट डाउन कर दीजिए, नहीं तो आप वीडियो को स्टॉप कीजिए और स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हो। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी क्लिक कर देना, वीडियो को एंड तक बने रहना क्योंकि मैं और भी अपडेट्स आपको बताने वाली हूँ। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिए हैं, business dash refer to the circumference under which the business enterprise operate smoothly. तो इसका आंसर है environment A. Small business firm provide dash scope for the growth of entrepreneurial activity. तो इसका आंसर है B. The word entrepreneurs has its origins from which language? तो इसका आंसर है B French. In the dash the entrepreneurship was the infant stage. Fourth answer है B seventeen century. Entrepreneur is seen difficult by difficult section of. Fifth का आंसर है ए। इसका आंसर है यहाँ पे ए सोसाइटी। आगे बढ़ने से पहले आपको और अपडेट बता देती हूँ। अगर आपको और भी वीडियोस MCQs चाहिए तो ये जो ऊपर आई बटन है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। फटाफट इस आई बटन पे क्लिक कीजिए और भी आपको वीडियोस मिल जाएंगे। Next six, Ambani net worth was estimated at about 4 million by earlier 1980. तो इसका आंसर है D. In the product selective dash is the first stage. तो यहाँ पे है आइडिया फॉर्मेटिंग, मतलब सी है यहाँ पे answer. That is the scheme design possible of something instant और डाइस। तो इसका आंसर है ए प्रोजेक्ट। नाइन्थ का क्वेश्चन है dash is the life blood of enterprise. तो एंटरप्राइज का जो लाइफ ब्लड होता है वो है फाइनेंस। तो आंसर है ए। टेंथ का है dash are important to remove regional imbalance. तो यहाँ पे इसका आंसर हो गया है सी।
यहाँ पे मैंने आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बता दिए हैं। आपने सभी ने मार्क भी कर दिया होगा आपकी बुक्स में, आपके पीडीएफ में, आप जैसे मार्क करना चाहते हो वैसे आप मार्किंग कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है। और भी मैं वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ और भी करने वाली हूँ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी क्लिक कर देना, उससे आपको हमेशा नोटिफिकेशंस मेरे नए वीडियोस पे आपको मिलते ही रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बस bye, thank you and all the best.